नमस्कार दोस्तों, मैं सुधीर सर आपका आपके अपने इस YouTube channel RD classes में एक बार फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज जो हम वीडियो लेकर आए हैं वो हमारा रहेगा BTC Deled सत्र 2019 का जो सेशन स्टार्ट होना है उसके बारे में। तो उसके जो फॉर्म है वो आने ही वाले हैं, बस आपका लास्ट स्टेज चल रहा है। ये उम्मीद करता हूँ कि इस महीने के अंत में, इस जून के अंत में या जुलाई की शुरुआत में आ जाएंगे आपके फॉर्म। तो जिन लोगों का रिजल्ट नहीं आया है वो लोग परेशान नहीं हों, जिनका लास्ट सेम है और लास्ट थर्ड ईयर है, मतलब फाइनल ईयर का है, वो लोग इसमें अप्लाई कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं आएगी, उनका रिजल्ट तब तक आ जाएगा। तो दोस्तों, आज जो हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं वो होगी हमारी DOCUMENTS में, मतलब जो आपको DOCUMENTS की ज़रूरत पड़ेगी वो कौन DOCUMENTS क्या-क्या हैं, कितने समय में बन जाएंगे, क्या समय रहते आप बनवा सकते हैं DOCUMENTS को। तो इस वीडियो में बस इस टॉपिक पर बात करूंगा। इसके बाद मैं आपको बता दूं कि आपको रिक्वायरमेंट जो होगी वो मिनिमम परसेंटेज क्या है। बहुत सारे लोग मतलब पूरी तैयारी कर लेते हैं लेकिन बाद में पता चलता है वो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया ही पूरा नहीं कर रहे हैं। तो जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है वो 50% मार्क्स आपके होने चाहिए मिनिमम ग्रेजुएशन में। ग्रेजुएशन में कम से कम 50% ओबीसी जनरल के लिए है, ठीक है, इससे कम पर आप एलिजिबल नहीं होंगे। दूसरा अगर हम बात करें इसमें एससी, एसटी और पीएच, पीडब्ल्यूडी जितने भी बाकी आरक्षण के हैं उनके लिए 45% की ज़रूरत है। लेकिन ध्यान रखना, यहीं अगर बात करें कि जिन लोगों ने ग्रेजुएशन में बीटेक वगैरह किया हुआ है तो बीटेक वालों को 55% चाहिए ग्रेजुएशन, मतलब बीटेक में, ठीक है। लेकिन अगर वो जनरल और ओबीसी हैं तो एससी एसटी हैं तो 50%, 5% कम हो जाएगा, तो ये 50% चाहिए बीटेक वो है, ठीक है। तो ये था एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, कई बार पूछा हुआ है तो अब आज बता दिया है हमने आपको। अब बात करेंगे यहाँ पर DOCUMENTS की, ठीक है दोस्तों। तो DOCUMENTS में सबसे पहले जो DOCUMENTS रिक्वायर होंगे, दो तरह के DOCUMENTS होते हैं। पहला DOCUMENTS वो होंगे जो काउंसलिंग में ज़रूरी हैं, दूसरा जो admission टाइम पे ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। काउंसलिंग में कौन से चाहिए और admission में कौन से चाहिए, उनकी बात करेंगे आज, ठीक है। तो इसमें हमने देखा हुआ है कि जो DOCUMENTS हैं, सबसे पहले हमने लिखा हुआ है, आप देख रहे होंगे कि ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन फॉर्म, ठीक है। तो आपको पहले तो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन फॉर्म चाहिए, मीन्स जो आपने रजिस्ट्रेशन किया था ऑनलाइन वो आपके पास फॉर्म होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद पेमेंट स्लिप, जैसे कि आपने जो पेमेंट किया है काउंसलिंग के टाइम पे, उस पेमेंट को किया है कि नहीं किया, इसके प्रूफ के लिए आपको पेमेंट स्लिप चाहिए, ठीक है। तीसरा इसमें जो DOCUMENTS रिक्वायर होगा वो final copy of registration and fee submission, मतलब फीस सबमिट करने के बाद एक फॉर्म और भरा जाता है जिसमें उसकी बैंक डिटेल आती है, वो फॉर्म भी चाहिए, मतलब एक ही फॉर्म होता है वो registration form and fee submission वाला, ठीक है। तो फाइनल जो प्रिंट निकलेगा आपका, final copy of submission form, वो आपको चाहिए होगी, ठीक है। तो ये हो गए हमारे रिक्वायरमेंट जो भी हम ऑनलाइन फॉर्म करते हैं उसके, मतलब बीटीसी के लिए।
ठीक है, अब बात करेंगे शैक्षिक DOCUMENTS क्या हैं। तो शैक्षिक DOCUMENTS में आप पहला देख रहे होंगे हाई स्कूल का अंक पत्र और प्रमाण पत्र। देख लेना, ये प्रमाण पत्र मतलब मार्कशीट और सनद दोनों चाहिए यहाँ पे, ठीक है, मार्कशीट और सनद। अगर हम बात करें यहाँ पे इंटर के भैया, तो इंटर में भी वही बात है। इंटर का भी आपको पहले अंक पत्र चाहिए, मार्कशीट चाहिए और प्रमाण पत्र चाहिए, सनद चाहिए, ठीक है। इसके बाद हम बात करें अगर ग्रेजुएशन में, तो ग्रेजुएशन में सनद नहीं आती, सनद की जगह आती है डिग्री, ठीक है। तो यहाँ पर ग्रेजुएशन में थर्ड सेम की होना ज़रूरी है, अगर फर्स्ट सेम की नहीं है फिर भी चल जाएगा, लेकिन थर्ड ईयर मतलब थर्ड ईयर की ज़रूरी है आपके पास मार्कशीट, लेकिन फर्स्ट सेम की नहीं है तो चल जाएगा। लेकिन डिग्री डी एच बहुत ज़रूरी है, डिग्री होना बहुत ज़रूरी है, तो आपको डिग्री बनवानी पड़ेगी। अगर आपका ओरिजिनल नहीं है तो प्रोविजनल बनवा लेंगे, ठीक है। अगली बात करते हैं कि यहाँ पर अगर आप किसी जनरल के अलावा किसी अदर कैटेगरी से बिलोंग करते हैं और आरक्षण लेना है अगर आपको, तो वो आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए जिसको बोलते हैं जाति प्रमाण पत्र यानी कास्ट सर्टिफिकेट। तो ये भी रिक्वायर है, ज़रूरी वाले DOCUMENTS की बात कर रहा हूँ मैं। आप, आप आपने ऊपर देखा होगा यहाँ पर लिखा हुआ है मैंडेटरी DOCUMENTS, मतलब अनिवार्य, ठीक है। यहाँ पर अनिवार्य की हमने बात की। अब बात कर लेते हैं आगे मूल निवास, मतलब जहाँ आप रह रहे हैं उसका डॉक्यूमेंट चाहिए। अब यहाँ पर एक बात और सामने आती है कि कौन सा वैलिड होगा, यहाँ भी, भी कौन सा वैलिड होगा जाति वाले में। तो ये दोनों जो वैलिड होते हैं वो थ्री इयर्स से कम के होने चाहिए या थ्री इयर्स के होने चाहिए। ये न्यू रूल रूल के अनुसार है। पहले सिक्स ईयर था, ठीक है, अब सिक्स ईयर नहीं रहा है, ध्यान रखना, अब थ्री इयर्स हो गया है, तो इसका ध्यान जरूर रखेंगे। तो आप मूल निवास हो गया। इसके बाद आपके पास कलर फोटोग्राफ होने चाहिए मिनिमम पाँच, पाँच तो होने चाहिए, इससे ज़्यादा होंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, मिनिमम पाँच कलर फोटोग्राफ। अगर हम बात करें यहाँ पे पहचान पत्र, तो आईडी प्रूफ के तौर पर आप कुछ भी ले जा सकते हैं, जैसे आधार कार्ड है, वोटर कार्ड है, ड्राइविंग लाइसेंस है, कोई भी एक प्रूफ होना चाहिए, आईडी प्रूफ। इसके बाद एक एफिडेविट बनता है, कचहरी से तहसील से बनता है, और ये एफिडेविट आपको बनवाना पड़ेगा उसी टाइम, तो इसकी कोई दिक्कत नहीं है, ये तो बन जाएगा। पाँच मिनट का काम होता है, बस आपको जाना है और आपको कहना है मैं बीटीसी में admission लेना है, बस एक एफिडेविट स्टाम्प आता है दस रुपये का, उस पर बन जाएगा, ठीक है, ये एफिडेविट हो जाएगा। अब हम बात करेंगे आगे जो DOCUMENTS हैं वो रिक्वायर्ड किसके लिए होंगे, स्कूल के लिए। जहाँ कॉलेज में आप admission लेने जाएंगे तो वहाँ क्या-क्या आपको ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। तो पहला तो है आपका आय प्रमाण पत्र। ये नेसेसरी नहीं होता है, ध्यान रखना, किसी भी एग्ज़ाम के लिए या किसी भी admission में लेने के लिए, किसी भी DOCUMENTS में लगाने के लिए। कब ज़रूरी होता है, जब आप स्कॉलर चाहते हैं। अगर स्कॉलर चाहिए तो आप आय प्रमाण पत्र बनवाएंगे, अगर नहीं चाहिए तो इसकी बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, ठीक है।
अगला एक मोबाइल नंबर, जो आपने मोबाइल नंबर रजिस्टर किया था, फॉर्म और उस टाइम डाला था, वो आपके पास मोबाइल नंबर होना चाहिए जो फॉर्म में भरा है। ईमेल आईडी जो फॉर्म में आपने डाली है वो ईमेल आईडी आपकी होनी चाहिए। करेक्टर सर्टिफिकेट स्कूल वाले मांगते हैं तो सीसी करेक्टर सर्टिफिकेट भी आपको चाहिए। माइग्रेशन सर्टिफिकेट मतलब टीसी है, जिस स्कूल से या जहाँ से आपने लास्ट में ग्रेजुएशन की हुई है वहाँ से आपको टीसी देनी पड़ेगी। उसके पास वहाँ पे ज़रूरत पड़ेगी एक फ़ी डिमांड ड्राफ्ट, मतलब आपको जो फीस सबमिट करनी है वो ड्राफ्ट के द्वारा कितने का ड्राफ्ट बनना है वो हम बता चुके हैं प्रीवियस वीडियो में और आगे भी हम चर्चा करते रहेंगे इसकी, ठीक है। तो ये था डिमांड ड्राफ्ट जो आपको स्कूल में जाके बना बनवाना पड़ेगा उसी स्कूल के डाइट के नाम, ठीक है, डाइट के नाम बनता है। उसके बाद ये फिटनेस सर्टिफिकेट लास्ट है, यहाँ पर ये फिटनेस सर्टिफिकेट की भी ज़रूरत पड़ती है कॉलेज में, लेकिन बहुत सारे कॉलेज ऐसे होते हैं तो ये इनमें से कोई भी अगर आपके पास नहीं है फिर भी चल जाता है क्योंकि प्राइवेट होते हैं। अगर हम बात करें गवर्नमेंट, यानी अगर आपने डाइट में लिया है तो डाइट के लिए ये ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है, और प्राइवेट में है तो चला देते हैं वो, कोई दिक्कत नहीं आती, ठीक है। तो ये थे आज के हमने देखा। अब यहाँ पर आप लास्ट में देख रहे हैं अब आपका admission तैयार है, मतलब यहाँ तक आपका अगर प्रोसेस कर लिया तो आपका admission के लिए एलिजिबल हो जाएंगे। तो दोस्तों ये थी हमारी कुछ ऐसी न्यूज़ जो हमें ज़रूरत पड़ेगी डीएलएड के या बीटीसी में admission के लिए। इससे के अलावा अगर आपका कोई डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, आपका प्रत्येक डाउट क्लियर किया जाएगा। तो यहाँ पर आपको मिलेगी हर जानकारी डीएलएड बीटीसी से रिलेटेड, बीएड से रिलेटेड या कोई भी शैक्षिक एजुकेशन से विभाग से संबंधित हो, ठीक है दोस्तों। तो अब मिलते हैं अपनी नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।